हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Krishna Panchal Rasoi में। और आज हम बनाने जा रहे हैं कड़ी, लेकिन कड़ी हम बनाने जा रहे हैं पकोड़े के साथ। तो आइए देखते हैं कड़ी पकोड़ा बनाने के लिए हमें किन इंग्रेडिएंट्स की जरूरत है और इसे हम कैसे झटपट बनाएं।
तो सबसे पहले हम पकोड़े बनाने के लिए घोल तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने एक कटोरी बेसन लिया है, इसे हम एक बड़े बर्तन में डाल लेंगे। और अब मैंने यहाँ पे एक चम्मच अदरक डाल लिया कद्दूकस किया हुआ, एक चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे हम, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, और यहाँ मैंने एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच नमक ऐड कर लिया है। और ये एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई मैंने ऐड कर ली इसमें, और थोड़ा सा हम धनिया ऐड करेंगे। और एक पिंच जितना मीठा सोडा मैंने इसमें ऐड किया है। तो पहले हम इसे सूखा ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे, सारी चीज़ों को, सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर थोड़े-थोड़े पानी की मदद से एक घोल तैयार कर लेंगे पकोड़े के लिए। तो ये इस तरह की हम कंसिस्टेंसी रखेंगे पकोड़े बनाने के लिए। तो ये हमारा घोल रेडी है। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी रखेंगे हम। और यहाँ मैंने तेल गरम रख लिया है कढ़ाई में, और एक एक करके हम पकोड़े फ्राई कर लेंगे। तो मैं यहाँ छोटे-छोटे पकोड़े फ्राई कर रही हूँ ताकि वो अंदर से कच्चे ना रहें, और इसे हम धीमी आंच पर फ्राई कर लेंगे। तो ये जो पकोड़ा कढ़ी है वो हम दो व्यक्तियों के लिए बना रहे हैं, और ये जो पकोड़े मैं फ्राई कर रही हूँ वो भी मैं दो व्यक्ति के लिए कर रही हूँ। तो इस तरह से हमें सुनहरे होने तक फ्राई कर लेना है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए सारे पकोड़े फ्राई कर लिए मैंने। इस तरह का कलर है पकौड़ों का, ये देखिए एकदम से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट। तो ये पकौड़े बनकर हमारे रेडी हैं। और अब हम कढ़ी के लिए घोल बनाएंगे। तो यहाँ मैंने एक टेबल स्पून बेसन लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे एक कटोरी दही फ्रेश, और इसमें भी हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच नमक और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम एक गिलास पानी ऐड करेंगे, लेकिन एक गिलास पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छे से चलाते रहेंगे इस तरह से, ताकि ये घोल हमारा बहुत अच्छे से स्मूथ बन जाएगा एकदम से। तो ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी रहेगी कढ़ी बनाने के लिए। और यहाँ फिर मैंने कढ़ाई ले ली है और इसमें मैंने डाल दिया है एक टेबल स्पून घी। और जैसे ही घी थोड़ा सा गर्म हो जाता है हम इसमें डाल देंगे आठ से दस दाने मेथी दाने के और एक चौथाई चम्मच राई दाना, आधा चम्मच जीरा और एक चम्मच मैंने डाल दिया बारीक कटा हुआ लहसुन और एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई। और यहाँ मैंने एक सूखी लाल मिर्च, चार काली मिर्च और एक लौंग डाल दिया। और इन सब चीज़ों को हम हल्का सा भून लेंगे, फ्राई कर लेंगे हल्का सा।
तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से हल्के आंच पे भून लेंगे। तो ये देखिए लहसुन का रंग भी चेंज हो गया और अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग और इसे थोड़ा सा मिला लेंगे। और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी लाल मिर्च। और हल्दी और लाल मिर्च डालते ही हम कढ़ी का घोल है वो इसमें डाल लेंगे ताकि कढ़ी का जो कलर है वो एकदम से येलो हो जाएगा। और अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे चलाते रहेंगे कंटिन्यूस। इसको हमें लगातार चलाते रहना है और थोड़ा सा आप चाहें तो पानी इसमें और ऐड कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स कढ़ी को हमें तीन से चार मिनट पका लेना है और इसे लगातार इस तरह से चलाते रहना है। और ये देखिए कढ़ी तो हमारी अच्छे से बन गई है और अब हम इसमें पकोड़े ऐड कर लेंगे सारे। और पकोड़े डालने के बाद भी हमें एक मिनट तक इसे पकाना है। तो ये देखिए अभी कढ़ी हमारी लगभग बन गई है। और अब हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। तो ये मैंने फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ इसमें ऐड कर लिया और इसे हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये कढ़ी हमारी बनकर तैयार है। तो पकोड़ा कढ़ी हमारी बनकर एकदम से रेडी है। और फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।